महाभारत में भीश्म पितामह महत्वपून पात्रों में से एक थे, वे आजीवन ब्रह्मचारी रहे, उनके पिता राजा शांतनू थे, भीश्म के जन्म से जुड़ी कथा बहुत ही खास है, महाभारत के अनुसार राजा शांतनू को देव नदी गंगा से प्रेम हो गया था राजा ने गंगा नदी से विवाह करने की इच्छा बताई, इसके बाद गंगा ने राजा शांतनू के सामने शर्ट रखी थी कि मुझे मेरी इच्छा के अनुसार काम करने की पूरी स्वतंतरता चाहिए, जिस दिन आप मुझे किसी बात के लिए रोकेंगे, मैं आपको छ छोड़ कर चली जाओंगी, शांतनू ने गंगा की ये शर्ट मान ली, इसके बाद दोनों ने विवाह कर लिया, भीश्म पितामह का नाम सुनते ही हमें एक पराक्रमी योध्धा का सशक्त चेहरा याद आता है, एक ऐसा पित्र भक्त पुत्र जिसने अपना पूरा जीवन एक प्रतिग्या को निभाने में निकाल दिया, एक ऐसे निशकाम कर्मयोगी जिसने अपने पिता के लिए अपने जीवन, अपनी इच्छाओं और सुखों का त्याग कर दिया था, पुत्र की कामना से शांतनू के पिता महाराजा प्रतीप ने गंगा के किनारे तपस्या कर रहे थे, उनके तप, रूप और सौंदर्य पर मोहित होकर गंगा उनकी दाहिनी जंगा पर आकर बैठ गई और कहने लगी, राजन, मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ, मैं जहनू आरशी की पुत्री गंगा हूँ, अब इसके आगे की कहानी और भी ज्यादा रोचक है, इसलिए आज आपको हमारी वीडियो के माध्यम से बहुत सी जानकारी मिलने वाली है, तो आईए, फिर शुरू करते हैं वीडियो को, और इसी तरह की और रहस्मई जानकारी प्राप्त करने के लिए, हमारे चैनल ट्रू हिस्ट्री को आज ही सब्सक्राइब करें, और बेल आईकॉन को प्रेस करें, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब, मैं उम्मीद करता हूँ कि सब अच्छे होंगे, आईए आज की खास वीडियो को शुरू करते हैं, महाभारत की कथा, जीवन को जीने की कला भी सीखाती है, महाभारत की कथा, सिर्फ कौरवों और पांडवो शाली है, भीश्म पितामह के बारे में कहा जाता है, कि उन्होंने जीवन भर धर्म का पालन किया, आईए, उनके बारे में जानते हैं, बारह खास बातें, जिन्हें बहुत कम लोग ही जानते हैं, तो जय श्री कृष्णा मित्रों, तो चलिए, वीडियो को शुरू करते हैं भीश्म पितामह का पहला रहस्य, मित्रों, भीश्म सामान्य व्यक्ती नहीं थे, वे मनुष्य रूप में देवतावसु थे, उन्होंने ब्रह्मचर्य का पालन करके, योग विद्याद्वारा अपने शरीर को पुष्ट कर लिया था, दूसरा, उनको इच्छा मृत्यू का वर्दान भी प्राप्त था, इस युद्ध के समय अरजुन 55 वर्ष, कृष्ण 83 वर्ष और भीश्म डेढ़ 100 वर्ष के थे, उस काल में 200 वर्ष की उम्र होना सामान्य बाद थी, बौध्धों के काल तक भी भारतियों की सामान्य उम्र डेढ़ 100 वर्ष हुआ करती थी, इसम शुद्ध वातावरण और योग ध्यान का बड़ा योगदान था, भीश्म जब युवा थे, तब कृष्ण और अर्जुन हुए भी नहीं थे, माना जाता है कि भीश्म युद्ध में सबसे अधिक उम्र के थे, उन्हें राजनीति का ज्यादा अनुभव होने के कारण, व महाभारत के युद्ध में भीश्म पितामह कौरवों की तरफ से सेनापती थे, कुरुक्षेत्र का युद्ध आरंभ होने पर प्रधान सेनापती की हैसियत से भीश्म ने दस दिन तक घोर युद्ध किया था, नौवे दिन भयंकर युद्ध हुआ, जिसके चलते भीश्म बहादुरी दिखाते हुए अर्जुन को घायल कर उनके रत को जरजर कर दिया, आखिरकार भीश्म के भीशन संहार को रोकने के लिए कृष्न को अपनी प्रतिग्या तोड़नी पड़ी, उनके जरजर रत को देख कर श्री कृष्न रत का पहिया लेकर भीश्म पर जपटते हैं, लेकिन वे शांत हो जाते हैं. परंतु इस दिन भीश्म पांडवों की सेना का अधिकांश भाग समाप्त कर देते हैं. दसवें दिन भीश्म द्वारा बड़े पैमाने पर पांडवों की सेना को मार देने से घबराय हुए पांडव पक्ष में भय फैल जाता है. तब प्रिश्न के कहने पर पांडव भीश्म के सामने हाथ जोड़ कर उनसे उनकी मृत्यू का उपाय पूचते हैं। सभी बंधु बांधव उनको प्रणाम और प्रदक्षणा करके अपनी अपनी चावनी में लोट जाते हैं। स्त्र का प्रयोग करके वे धर्ती में छोड़ देते हैं। धर्ती से अम्रित्तुल्य सुगंधित बढ़िया जल की धारा निकलने लगती है। उस पानी को पीकर भीश्म त्रिप्त हो जाते हैं। फिर भीश्म दुर्योधन को समझाते हैं कि युद्ध छोकर वन्ष की रक्षा करो। उन्होंने अर्जुन की बहुत प्रशंसा की और दुर्योधन को बार-बार समझाया कि हमारी यह गती देख कर संभल जाओ। लेकिन दुर्योधन ने उनकी एक बात भी नहीं मानी और फिर से युद्ध शुरू हो जाता है। अगले दिन फिर से सभी उनके पास इकठे होते हैं। वो नए सेना पतिकरण को समझाते हैं। वे दोनों पक्षों में अपने अंतिम वक्त में भी संधिकराने की चेश्टा करते हैं। मित्रों, भीश्म के शर्शयया पर लेट जाने के बाद युद्ध आठ दिन तक चला। अब आईए जानते हैं चौथे रहस्य को। दोस्तों, भीश्म के शर्शयया पर लेटने की खबर फैलने पर कौरवों की सेना में हाहाकार मच जाता है। दोनों दलों के सैनिक और सेनापती युद्ध करना छोड़ कर भीश्म के पास एकत्र हो जाते हैं। दोनों दलों के राजाओं से भीश्म कहते हैं कि राजा गणों मेरा सिर नीचे लटक रहा है, मुझे उपयुक्त तकिया चाहिए, उनके एक आदेश पर तमाम राजा और योध्धा तरह तरह के तकिये ले आते हैं, किन्तु भीश्म उनमें से एक को भी ना लेकर मुस्कुरा कर कहते हैं, कि यह तकिये इस वीर शया के काम में आने योग्य नहीं है, फिर वो अर्जुन की ओर देखकर कहते हैं, कि बेटा, तुम तो क्षत्रिय धर्म के विद्वान हो, क्या तुम मुझे उपयुक्त तकिया दे सकते हो, आग्या पाते ही, अर्जुन ने आँखों में भर लिये और उनको अभिवादन करके भीश्म को बड़ी तेजी से ऐसे तीन बान मारे, जो उनके ललाट को छेदते हुए प्रिथवी में जा लगे, बस इस तरह सिर्फ सिरहाना मिल गया, इन बानों का आधार मिल जाने से सिर्के लटकते रहने की पीडा जाती रही, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी भीश्म को नहीं त्याकते हैं, प्राण, अब आईये जानते हैं, पांचवें रहस्य को एक दिन देव वरत के पिता, शांतनु यमुना के तट पर घूम रहे थे, कि उन्हें नदी में नाव चलाते हुए एक सुन्दर कन्या नजर आई, शांतनु उस कन्या पर मुग्ध हो गए, महाराज ने उनके पास जाकर उनसे पूछा कि हे देवी, तुम कौन हो, उसने कहा महाराज, मेरा नाम सत्यवती है, और मैं निशाद कन्या हूँ, महाराज उसके रूप यौवन पर रीज़ कर उसके पिता के पास पहुँचे, और स कन्या के गर्भ से उत्पन्न हुए पुत्र को ही आप अपने राज्य का उत्तराधिकारी बनाएं, तो ही यह विवाह संभव हो पाएगा, निशाद के इन वचनों को सुनकर, महाराज शांतनु चुप चाप हस्तिनापुर लोट आए, और मन ही मन इस दुख से घुटने और उनका शरीर भी दुर्बल होने लगा, महाराज की इस दशा को देख कर देववरत को चिंता हुई, जब उन्हें मंत्रियों द्वारा पिता की ये दशा होने का कारण पता चला, तो वो निशाद के घर जा पहुँचे, और उन्होंने निशाद से कहा, कि आप अपनी शांतनू के साथ कर दें, मैं आपको वचन देता हूँ, कि आपकी पुत्री के गर्भ से जो बालक जन्म लेगा, वहीं राज्य का उत्तर अधिकारी होगा, कालांतर में मेरी कोई संतान, आपकी पुत्री की संतान का अधिकार छीन ना पाए, इस कारण से मैं प्रतिग्या कर करता हूँ, कि मैं आजीवन अविवाहित रहूँगा, उनकी इस प्रतिग्या को सुनकर, निशाद ने हाथ जोड़ कर कहा, कि हे देववरत की आपकी ये प्रतिग्या अभूत पूर्व है, इतना कहकर, निशाद ने ततकाल अपनी पुत्री सत्यवती को देववरत तथा उ चांतनू देवरत से प्रसन्न होकर कहते हैं कि हे पुत्र, तुने पित्र भक्ती के वशीभूत होकर ऐसी कठिन प्रतिग्या ली है, जो आज तक किसी ने नहीं की है, और नाहीं भविश्य में कोई करेगा, तेरी इस पित्र भक्ती से प्रसन्न होकर, मैं तुझे वर्दान देता हूं कि तेरी मृत्यु तेरी इच्छा से ही होगी, तेरी इस प्रकार की प्रतिग्या करने के कारण तुझे भीश्म कहलाएगा, और तेरी प्रतिग्या भीश्म प्रतिग्या के नाम से सदैव प्रख्यात रहेगी, अब जानते हैं सात्वें रहस्य को, दोस्तों, वि बाद अंबा को शैलव राज ने स्वीकार करने से मना कर दिया। अंत में आशियों ने परशुराम को सारी व्यथा कथा सुनाई और भीश्म की स्थिती से भी उनको अवगत कराया। तब कहीं परशुराम जी ने ही युद्ध विराम किया। इस तरह भीश्म अपने लिए किये गए ब्रह्मचर्य पर अटल रहे। आईए जानते हैं आठवें रहस्य के बारे में मित्रों सत्यवती के शांतनू से उत्पन्न, दोनों पुत्र, चित्रांगद और विचित्रवीर्य की मृत्यू हो जाने के बाद सत्यवती भीश्म से बार-बार अनुरोध करती है। कि पिता के वन्ष को चलाने के लिए अब तुम्हें विवाह करके पुत्र उत्पन्न करना चाहिए। लेकिन भीश्म अपनी प्रतिग्या तोड़ने को तैयार नहीं हुए। ऐसे में सत्यवती, विचित्रवीर्य की विध्वा, अंबालिका और अंबिका को नियोग प्रथा द्वारा संतान उत्पन्न कराने की सोचती है। भीश्म की अनुमती लेकर सत्यवती अपने पुत्र वेदव्यास द्वारा, अंबिका और अंबालिका के गर्भ से यथा क्रम धृतराष्ट्र और पांडू नाम के पुत्रों को उत्पन्न करवाती है। मित्रों, आईए जानते हैं, नौवें रहस्य को सत्यवती के गर्भ से महाराज शान्तनू को चित्रांगद और विचित्रवीर्य नाम के दो पुत्र हुए। को दोनों से कोई संतान नहीं हुई और वह भी चल बसा। एक बार फिर गद्धी खाली हो गई। सत्यवती शान्तनू का वंश तो डूब गया और गंगा शान्तनू के वंश ने ब्रह्मचर्य की प्रतिग्या ले ली थी। जानते हैं दसवें रहस्य के बारे में मित्रों भीश्म शर्शया पर पड़े हुए थे। फिर भी उन्होंने श्री कृष्ण के कहने से युद्ध के बाद युधिष्ठिर का शोक दूर करने के लिए राज धर्म मोक्ष धर्म और आपद धर्म आदि का मूल्यवान उपदेश बड़े विस्तार के साथ दिया। बाद में सूर्य के उत्तरायन होने पर युधिष्ठिर, आदि सगे संबंधी, पुरोहित और अन्य लोग भीश्म के पास पहुँचते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।